नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं सत्येंद्र कुमार यादव आप सभी का स्वागत करता हूं Chandra Classes Prayagraj के इस प्लेटफॉर्म पे और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे से होंगे। तो चलिए, जैसा कि हम लोगों ने देखा था, हमारा टॉपिक स्टार्ट हुआ था वायुमंडल। वायुमंडल में हमने थोड़ी सी चीज़ें आपको बता रखी थी और आज हम थोड़ा सा उसके बारे में थोड़ा सा डीपली हम लोग चलेंगे, क्योंकि हमने देखा था वायुमंडल के संगठक के बारे में। तो संगठन के बारे में हमने मुख्य रूप से देखा था कि अगर आपके दो गैसेस को ही मिला दिया जाए, अर्थात नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को ही मिला दिया जाए, तो हमने क्या देखा था कि ये आपका लगभग 99% भाग कवर कर लेती हैं। और इसके साथ मैंने एक जानकारी आपको देने का प्रयास किया था कि जो हमारा अक्षोमंडल है, अर्थात जो हमारे स्थल भाग से, आई I mean mean हमारे धरातल से 32 किलोमीटर की ऊंचाई तक ही हमारे हमें लगभग 99% गैसेस प्राप्त हो जाती हैं। मुख्य रूप से हमने आपको आठ गैसेस के बारे में बताया था। आज उन गैसेस के बारे में थोड़ा सा हम लोग डीपली देखेंगे, एक एक लाइन में आप लोग को मैं बोलूंगा, आप लोग नोट करते रहिएगा। इसके साथ क्योंकि ये छोटे छोटे क्वेश्चन यहाँ से बहुत बेसिकली पूछे जाते हैं, आपके जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे उसके बाद भी, या आप देखेंगे कि आ, आप टीजीटी पीजीटी जो भी आप एग्जाम देखें या एलटी ग्रेड में देखें, तो यहाँ से क्वेश्चंस अक्सर मात्रा में पूछे जाते हैं। कभी कभी हम लोग बड़ी चीज़ों को कवर करने में हम लोग छोटी चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं और वही चीज़ें हमारे पास जब एग्जाम में आ जाती है तो हम लोग जानते हुए भी उसका सॉल्यूशन नहीं कर पाते हैं। तो चलिए आज आ, पहला टॉपिक हम लोग लेकर चलते हैं आज का, क्योंकि ये वायुमंडल का सेकंड टॉपिक है और हम लोग बात करते हैं किसकी, नाइट्रोजन के बारे में। तो नाइट्रोजन के बारे में आप लोग थोड़ा हर एक गैस के बारे में आप लोग लिखते रहिएगा, मैं ऑलरेडी बोल रहा हूँ, तो <clears throat> note करते रहिएगा आप लोग, क्योंकि बोर्ड पे चीज़ों को नोट करके बताना थोड़ा सा <coughs> सॉरी थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो जाता है, बट इसमें हम लोग देखेंगे। फिलहाल नोट करिए पहला पॉइंट, हेडिंग बनाएंगे आप लोग नाइट्रोजन, इनके बारे में हमने आपको बता दिया था। और नाइट्रोजन आपका लगभग कितना परसेंट पाया जाता है, नाइट्रोजन आपको लगभग धरातल पे 78% आपको देखने को मिलता है। कितना परसेंट, 78% आपको देखने को मिलता है। इसमें लिखिएगा वायुमंडल में, नोट करते रहिएगा आप लोग, वायुमंडल में नाइट्रोजन की उपस्थिति के कारण, वायुमंडल में नाइट्रोजन की उपस्थिति के कारण कारण वस्तुएं तेजी से नहीं जल पाती हैं, वस्तुएं तेजी से नहीं जल पाती हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। अर्थात अगर वायुमंडल में आपके नाइट्रोजन है तो नाइट्रोजन की वजह से क्या होता है, वस्तुएं जो होती हैं, जैसे जो भी चीज है वो जल्दी से नहीं जल पाता है। दूसरी बात क्या कर रहा है इसमें, नहीं जल पाती है। इसके साथ साथ आप लोग लिखेंगे नहीं जल पाती हैं, ओके। यह गैस यह गैस रंगहीन, स्वादहीन, यह गैस रंगहीन, स्वादहीन एवं एवं गंधहीन है। यह गैस रंगहीन, स्वादहीन एवं गंधहीन है। इस गैस के कारण ही, नोट करते रहिएगा आप लोग, इस गैस के कारण ही पौधे, इस गैस के कारण ही पौधे <clears throat> पौधे प्रोटीन अमीन अम्लों का निर्माण करते हैं, प्रोटीन अमीनो अम्ल का निर्माण करते हैं, अम्ल का प्रोटीनो अम, प्रोटीन अमीनो अम्ल का निर्माण करते हैं। यह गैस, यह गैस वायुदाब, पवन की तीव्रता, यह गैस वायुदाब, पवन की तीव्रता, यह गैस वायुदाब, पवन की तीव्रता तथा प्रकाश के परावर्तन को, तथा प्रकाश के परावर्तन को प्रभावित करती है, प्रभावित करती है। आपने क्या देखा, यह गैस वायुदाब, पवन की तीव्रता तथा प्रकाश के परावर्तन को प्रभावित करने में अपनी अहम भूमिका निभाती है। तो इन ये तीन चार बातें जो मैंने आपको बताई खासतौर से इस गैस के बारे में, अभी तक हम लोगों ने या बेसिकली हम लोग को इतना ही बताया जाता है कि नाइट्रोजन वायुमंडल में सबसे ज़्यादा मात्रा में तो पाई जाती है, लेकिन अब इसके अन्य गुण, अब यहाँ देखिए क्वेश्चंस का जो लेवल हो, जो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, मैं बार बार इस बात को बोलता रहता हूँ कि आप लोग किसी के ऊपर भी विश्वास ना करिए, आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखिए, सिलेबस को देखिए कि हाँ वहाँ से हमारे टॉपिक में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। दूसरी बात ये, जब आप अपने नोट्स को प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को जब साथ साथ लेके चलेंगे तो ऑटोमेटिक आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये जो चीज़ें हमें दी जा रही हैं या जो हमें मिल रही हैं तो वह किस हद तक हमारे लिए बेनिफिशियल है।
ओके, तो यहाँ पे नाइट्रोजन के बारे में अठहत्तर परसेंट तो है, मैंने कल एक बात बता ही भी दिया था आपको, शायद अभी भी मैंने बताया कि अगर आप देखें तो बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई तक ही हमें निन्यानवे परसेंट गैसेस ऑलरेडी अवेलेबल हो जाती हैं, प्राप्त हो जाती हैं। ओके, इसमें क्या देखा, इसके वजह से वस्तुएं तेजी से नहीं जल पाती हैं, पहला पॉइंट। उसके बाद हमने क्या देखा, इसका जो है नेचर क्या है, रंगहीन है, स्वादहीन है और गंधहीन है। उसके बाद ये जो पेड़ पौधे होते हैं, आपको पता है कि पेड़ पौधे हरे की वजह से मतलब कहीं ना कहीं यूरिया जिसको हम लोग बात करते हैं या नाइट्रोजन की अगर हम बात करें तो ये पौधे प्रोटीन अमीनो अम्ल का निर्माण करते हैं। और ये और क्या करता है, ये पवन, वायुदाब, पवन की तीव्रता तथा प्रकाश के परावर्तन में ये भी अपनी अहम भूमिका निभाती है। तो इतनी सारी बातें जो मैंने आपको बताई, ये सारी की सारी बातें किससे संबंधित थी, ये आपकी बातें थी नाइट्रोजन से संबंधित। अब अगली हेडिंग बनाइए, अब अगली हेडिंग बनाइए ऑक्सीजन, क्योंकि दूसरी हमारी सबसे बड़ी गैस कौन सी है, दूसरी हमारी सबसे बड़ी गैस कौन सी है, ऑक्सीजन। दूसरी हमारी सबसे बड़ी गैस है आपकी ऑक्सीजन, अर्थात O2। इसके बारे में लिखिए, एक तरफ जहां नाइट्रोजन की वजह से जलने में या जलाने में जो दिक्कतें आ रही थी, नाइट्रोजन अगर उपस्थित है तो वहां पे कोई चीजें जल्दी से जलती नहीं है, लेकिन वहीं अगर आप दूसरी तरफ देखेंगे तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही, अब यहाँ इसके बारे में पॉइंट वाइज करके लिखते चलिए आप लोग, लिखिए। आपको तो पता है कि ऑक्सीजन के बिना इसका, इसकी मात्रा लगभग कितने परसेंट है, इक्कीस परसेंट लगभग में है। ये कभी-कभी एग्जैक्ट भी आपसे पूछ देता है, अगर आपसे एग्जैक्ट पूछ दे तो आप इसको twenty point eight nine percent भी इसको या सेवन नाइन भी लिख सकते हैं। ये इसका एग्जैक्ट मिलता है बीस दशमलव आठ नौ या सेवन या इसको seven nine point seven nine percentage में भी इसको लिया जाता है। ठीक है, तो आप वहां से भी इसको लिख सकते हैं। अब यहाँ पे बात आती है कि प्रत्येक जीव को जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। जैसे हम लोग, आप लोग जो भी जीव हैं उनको ऑक्सीजन चाहिए चाहिए। इसके बहरहाल हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं, छोड़ते हैं, तो ये कार्बन, ये ऑक्सीजन साइकिल चलता रहता है। अब यहाँ बात करते हैं कि इसमें जो मुख्य आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से है उसकी चर्चा हम करते हैं। तो पहले चर्चा लिखते हैं यहाँ पे ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के बिना, नोट करिए, ऑक्सीजन के बिना ईंधन का दहन, ऑक्सीजन के बिना ईंधन का दहन संभव नहीं है।
ईंधन का दहन संभव नहीं है। मतलब ये बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में हम लोग क्या कर सकते हैं, आग जलेगी ही नहीं। आग को जलाने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट गैसेस हमारी जो चाहिए वो कौन से चाहिए, ऑक्सीजन बिल्कुल अच्छे से चाहिए। इतनी बातें आपको क्लियर हुई, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके पॉइंट ऑफ व्यू से है। ओके, अब आगे चलते हैं, अगले पॉइंट पे लेके चलता हूँ। इतना साथ साथ आप लोग लिखते रहिए मेरे। सेकंड पॉइंट ये कह रहे हैं यहाँ पे, वायुमंडल में, वायुमंडल में इस गैस की उपस्थिति, वायुमंडल में, वायुमंडल में इस गैस की उपस्थिति, इस गैस की उपस्थिति, उपस्थिति लगभग चौंसठ किलोमीटर तक पाई जाती है। उपस्थिति लगभग चौंसठ किलोमीटर तक पाई जाती है, पाई जाती है। इसके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त ऑक्सीजन, इसके अतिरिक्त, अतिरिक्त ऑक्सीजन ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। आप लोग नोट करते रहिए, मैं बोल रहा हूं। इसके अतिरिक्त ऑक्सीजन ऊर्जा का मुख्य स्रोत है, मुख्य स्रोत है, मुख्य स्रोत है। पेड़ पौधे, पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा, या जिसको हम लोग फोटोसिंथेसिस कहते हैं, फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस की क्रिया द्वारा, क्रिया द्वारा ऑक्सीजन को, ऑक्सीजन को वायुमंडल में मुक्त करते रहते हैं, वायुमंडल में मुक्त करते रहते हैं। चलिए, ये रहा आपका ऑक्सीजन के बारे में। उम्मीद करता हूं कि आपको इतनी बातें समझ में आ गई होंगी। तो जैसे कि हम लोग क्या करते हैं कि अगर ये मुक्त नहीं करेंगे फोटोसेंस फोटोसिंथेसिस की क्रिया द्वारा ये लोग जब आप पेड़ पौधे जो हैं ऑक्सीजन को मुक्त नहीं करेंगे, सिंपल सी बात है वो चीज़ें हमें भी प्राप्त नहीं हो पाएंगी। हम भी तो वायुमंडल से ना ऑक्सीजन को लेते हैं और उसमें छोड़ते हैं, अर्थात ये प्रोसेस निरंतर चलता रहता है। ओके, दूसरी बात इसमें कही कि चौंसठ वायुमंडल में इस जो गैस है लगभग चौंसठ किलोमीटर तक हमें मिल जाती है आसानी से। यही ऑक्सीजन के बिना ईंधन का जलाना कहीं ना कहीं अपने आप में इम्पॉसिबल है। अगर यहाँ पे डाटा दे 21.21% तो एग्जैक्ट देगा, लेकिन आजकल एग्जाम में थोड़ा सा ट्रेंड बदल चुका है टफनेस को देखते हुए, तो आप 20.89 दे या 7.20.79 दे तो आप इसी पे टिक कर देंगे अकॉर्डिंग टू ऑप्शन, आपका ऑप्शन किस बेसिस पे देता है उसी अकॉर्डिंग। ओके, तो चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। आई I mean mean, अगला टॉपिक है हमारा आर्गन। अब एक एक लाइन है आपका, ज़्यादा इसमें लिखना है नहीं। तीसरी बात करते हैं हम लोग आर्गन की। किसकी बात करते हैं हम लोग? आर्गन की बात करते हैं, जो कि 0.93% आपको देखने को मिलता है आर्गन। ठीक है, इसमें लिखिए यह एक अक्रिय गैस है, यह एक अक्रिय गैस है क्योंकि अक्रिय गैस है, अक्रिय गैस है क्योंकि क्योंकि यह रासायनिक क्रिया में क्योंकि यह रासायनिक क्रिया में यह रासायनिक क्रिया में भाग नहीं लेती है। ओके, रासायनिक क्रिया में भाग नहीं लेती है। कितना हो गया आपका? आगे चलते हैं हम लोग, थर्ड हो गया हमारा, फोर्थ पे चलते हैं और फोर्थ को हम लोग लेते हैं दूसरे कलर से। चलिए इसी को लेते हैं। एक एक लाइन बचा है, लेकिन थोड़ा बहुत आपको जानकारी लेना आवश्यकता है। CO2 carbon dioxide, carbon dioxide.
ऑक्साइड अर्थात CO two zero point zero three percent, zero point zero three percent. हमने जब लेक्चर दिया था आपको कार्बन के बारे में बहुत अच्छे से बताया था, क्योंकि जब हम लोग वायुमंडल की संकल्पना को देखते हैं तो जो पृथ्वी का औसत तापमान हम लोगों ने लिया था, ठीक है, प्रथम औद्योगिक क्रांति, अर्थात जब हमारे आ, ऐसा हम लोग समझे कि पृथ्वी का में जितना प्रदूषण होता था प्रकृति के माध्यम से प्रकृति उसको अपने हिसाब से सुधार भी देती थी, लेकिन हम लोगों ने उसमें इतना ज़्यादा मात्रा में आ, उसको बढ़ा दिया है, प्रदूषण को इतना बढ़ा दिया है कि वो सुधरने के लायक मतलब आ, बहुत दिक्कत हो रहा है। आप लोग देख सकते हैं, जैसे दिल्ली का हमने एग्जाम्पल लिया था और ऐसे ऐसे जो कि जो भी आपके मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं उसका भी हमने एग्जाम्पल लिया था। बहरहाल मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि हमने और आपने दोनों लोगों ने क्या किया हुआ है, अपने अपने दैनिक कार्य में आप या आप ऐसे कहें कि खोज को इतना आगे तक बढ़ा दिया है या इतना ज़्यादा मात्रा में हम लोगों ने प्रदूषण कार्बन डाइऑक्साइड को इंक्रीज कर दिया है कि अब इसको बैलेंस करने में बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी तरफ हम लोग क्या कर रहे हैं, दूसरी तरफ हम लोग पेड़ पौधों की कटाई भी भरपूर मात्रा में की जा रही है, जिससे कि कार्बन का कार्बन और ऑक्सीजन के बीच का जो एक संतुलन था वो पूरा का पूरा डिसबैलेंस हो गया है। तो कार्बन के बारे में थोड़ा देखते हैं ये क्या है, इतना लिख लीजिए आप लोग, और इतना लिखने के पश्चात हम लोग इस पे थोड़ा सा आगे चलते हैं। यह एक भारी गैस है, यह एक नोट्स को प्रॉपर मेंटेन रखिए और बार बार रिवीजन कीजिए। यह एक भारी गैस है, यह सौर विकिरण के लिए पारगम्य है, सौर विकिरण के लिए पारगम्य है, सौर विकिरण के लिए पारगम्य है। इसके अतिरिक्त किंतु किंतु पार्थिव विकिरण के लिए किंतु पार्थिव विकिरण के लिए के लिए अपारगम्य है। पार्थिव विकिरण के लिए अपारगम्य है।
पार्थिव विकिरण के लिए अपारगम्य है। अब बात को जरा समझिए, थोड़ा सा एक डायग्राम का यूज मैं आपसे यहाँ करूंगा। ये रहा मेरा, मान के चलिए कि ये हमारा स्थल मंडल है, स्थल भाग है, स्थल मंडल, ठीक है। ये हमारे सूर्य भगवान जी हैं, ये हमारा लेयरिंग क्षोभ मंडल है और इसको लेयरिंग कर लेते हैं थोड़ा सा। फिलहाल हम लोग लेंगे किस, किसकी बात, किसकी चर्चा मैं करूंगा आपसे, इस निचले परत अर्थात क्षोभ मंडल की मैं आपसे चर्चा में इस टॉपिक में करूंगा। तो जरा बात को समझिए, हमने क्या बताया, अभी एक लाइन लिखी हमने कि सौर, यहाँ पे एक जो लाइन लिखा गया है उसको समझने का प्रयास कीजिए। सौर विकिरण के लिए पारगम्य है किंतु पार्थिव विकिरण के लिए अपारगम्य है। इसी को समझाने का प्रयास आपको करते हैं डायग्राम के माध्यम से। कार्बन की मात्रा बढ़ने से, कार्बन की मात्रा जैसे पहले क्या था, पहले पृथ्वी का औसत तापमान 15 डिग्री सेल्सियस माना गया था, आपको मैंने बताया भी। अब हमने और आपने इतना ज्यादा मात्रा में इसका डिसबैलेंस कर दिया है कि कार्बन के हमारा इंक्रीजमेंट हो गया था, जो हमारे स्थल भाग है यहाँ पे CO2 मात्रा में बढ़ गया है। CO2 क्या करेगा, ये जो भी किरणें आएगी, ठीक है, मैंने आपको हर एक चीज से बताया था कि ये क्लास इलेवेंथ के एनसीईआरटी में, केमिस्ट्री के एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, आप वहां से भी देख सकते हैं। तो यहाँ से जो भी चीजें आती हैं तो इसका पार्थिव विकिरण होता था, मतलब हर एक स्टेज, हर एक लेयर से ये आगे आपको मैं एक डायग्राम बना के अच्छे से सिखाऊंगा, बताऊंगा भी। बहरहाल सिर्फ मैं इतना बताना चाहता हूं आपको कि यहाँ से जो भी किरणें आती हैं, कार्बन की मात्रा अधिक होने से ये किरणें वापस नहीं जा पाती हैं। आती तो हैं, पारगम्य है, यहाँ पे ही तो लिखा है, यहाँ पे सौर विकिरण के लिए क्या लिखा है हमने यहाँ पे, सौर विकिरण के लिए पारगम्य है किंतु पार्थिव विकिरण के अर्थात अब आप चाहें कि यहाँ से रिफ्लेक्ट वापस चली जाए तो नहीं जा पा रही है। क्यों नहीं जा पा रही है, रीजन क्या है इसका? इसका रीजन साफ साफ ये है कि हमारे वायुमंडल में, अर्थात जो हमारी निचली परत है, या ये कहें कि हमारे वायुमंडल में CO2 की मात्रा में वृद्धि दर्ज की गई है, वृद्धि दर्ज की गई है। इतनी बातें मुझे लगता है आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब जरा बात करिए, इसका एक और छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ। फोर व्हीलर में जैसे कोई गाड़ी फोर व्हीलर चार चक्का खड़ी हो, उसका चारों गेट बंद हो, ठीक है, ऑलरेडी आपने देखा होगा। तो जैसे ही आप उसमें इंटर करते हैं और जाके बैठते हैं तो आपको क्या लगता है, आपको लगता है कि पूरा का पूरा हम लोग को बहुत ज़्यादा, मतलब बाहर की गर्मी से कुछ ज़्यादा ही गर्मी आपको गाड़ी में बैठने के तुरंत बाद लगती है। तत्पश्चात आप लोग एसी या कूलर फैन वगैरह चालू करते हैं। ऐसा क्यों होता है? जो उसके शीशे होते हैं वो प्रकाश को आने तो देते हैं लेकिन उससे बाहर नहीं जाता प्रकाश, अर्थात वो उतने उतने जो भी उसका एरिया होता है उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में गर्मी बढ़ जाती है। यही तो काम कर रहे हैं यहाँ पे, जो भी हो रहा है इस समय, ये पूरा प्रोसेस हमने उस फोर व्हीलर का एग्जाम्पल लेके आपको यहाँ बताने का प्रयास किया, वो यही काम मैंने आपको बताने का प्रयास किया।
इतनी बात आपको क्लियर हुई होगी, मुझे लगता है कि ऑलरेडी आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो, हो गया होगा। तो मैं यही बताने की कोशिश कर रहा था, यह क्या सौर विकिरण के लिए पारगम्य है किंतु पार्थिव विकिरण के लिए अपारगम्य है। कौन सी गैस? तो कार्बन डाइऑक्साइड। डायग्राम हमने आपको बताया। फिलहाल अगले पॉइंट पे थोड़ा बहुत देखते हैं कि इसमें और क्या क्या चीजें हैं और लिखिएगा। यह कम मात्रा होने के बावजूद भी, या इसकी कम मात्रा होने के बावजूद भी, इसकी कम मात्रा होने के बावजूद भी, कम मात्रा होने के बावजूद भी पृथ्वी एवं वायुमंडल के, पृथ्वी एवं पृथ्वी एवं पृथ्वी एवं वायुमंडल वायुमंडल के ताप का, वायुमंडल के ताप का संतुलन बनाते में भी, वायुमंडल, पृथ्वी एवं वायुमंडल के ताप ताप का ताप का वायुमंडल के ताप का संतुलन बनाने में भी, संतुलन बनाने में भी भी महत्वपूर्ण योगदान देती है, महत्वपूर्ण योगदान योगदान महत्वपूर्ण योगदान देती है, महत्वपूर्ण योगदान देती है। इस प्रकार इस प्रकार उसी के आगे लिखते रहिएगा। इस प्रकार वायुमंडल में, इस प्रकार वायुमंडल में green house effect, green house effect अर्थात हरित गृह प्रभाव, हरित गृह प्रभाव उत्पन्न करती है, हरित गृह प्रभाव उत्पन्न करती है। यानी कि सीधे सीधे अगर आपसे प्रश्न पूछे कि ग्रीन हाउस इफेक्ट किस गैस की वजह से होता है सर्वाधिक मात्रा में, या मेन जो होता है आपका, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? उसके पीछे मैंने बहुत अच्छे से, आप फोर व्हीलर वाला एग्जाम्पल याद रखिएगा, आप आ तो सकते हैं लेकिन जा नहीं सकते क्योंकि उसको कार्बन ऑब्जर्व कर लेता है। ठीक है, जब मैं आपको सोलर सिस्टम पढ़ा रहा था तो सोलर सिस्टम में मैंने आपको बताया था शुक्र ग्रह के बारे में, वीनस के बारे में। आखिर मैंने वहां पे ऐसा क्या था कि वो सबसे ज्यादा शाइनिंग है, ठीक है, उससे नजदीक तो आपका बुध ग्रह है, लेकिन उसके बावजूद अगर देखा जाए, लेकिन वहां पे क्या पाया जा रहा था आप देखेंगे तो वहां पे कार्बन की मात्रा लगभग नब्बे से पंचानवे परसेंट होने का मतलब ये कि अब आप खुद सोचिए यहाँ पे zero point zero three percent है तो ये हाल है। आप और हम सब लोग गर्मी के दिन में क्या हालत होती है आपको सबको पता है, तो वहां पे क्या हालत होगी जहां पे नब्बे से पंचानवे परसेंट होगा। ठीक है, फिलहाल मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि ये जो कार्बन गैस है ये कहीं ना कहीं संतुलन में भी बहुत आवश्यक तो है ही, लेकिन एक हद तक आवश्यक है। जब इसकी मात्रा में ज्यादा मात्रा ज्यादा वृद्धि हो जाएगा तो एक दुष्प्रभाव का भी कार्य करेगी। जैसे ओजोन लेयर है, ओजोन लेयर क्या हम लोग देखते हैं, अभी मैं आगे पढ़ाऊंगा अभी। ओजोन लेयर क्या है, जिस जगह पे है वो वहां पे तो सही है, समताप मंडल में है, ऑलरेडी हमारे लिए जीवनदायिनी है, लेकिन जैसे ही वो हमारे धरातल पे आ जाएगी, एक सबसे बड़ा प्रदूषक के रूप में ये पॉल्यूटेंट के रूप में ये कार्य करने करना स्टार्ट कर देती है। तो आप इस बात को भी थोड़ा सा ध्यान से लेके चलेंगे। उम्मीद करता हूं कि यहाँ तक आपको बातें बहुत ही क्लियरिटी के साथ समझ में आ गई होगी। ओके, तो हमने क्या देखा यहाँ पे, बातों को तो समझ लिया हमने कार्बन के बारे में, और आगे चलते हैं। चलिए आगे हम बात करते हैं ओजोन के बारे में। अब नेक्स्ट हमारी गैस है ओजोन लेयर। किसकी हम बात कर रहे हैं? ओजोन परत की बात करते हैं। अभी मैं इसकी बात कर ही रहा था, अर्थात ozone layer, ozone layer, ozone layer की हम बात करते हैं। ठीक है, इसका जो रासायनिक सूत्र की हम बात करें तो ओ थ्री, ओ थ्री इसका रासायनिक सूत्र निकल के आ जाता है। लिखिएगा, यह यह सूर्य से निकलने वाली, यह सूर्य से निकलने वाली अल्ट्रावायलेट रेज, यह सूर्य से निकलने वाली परावैगनी किरणों को यह सूर्य से निकलने वाली परावैगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है। यूवी का मतलब अल्ट्रावायलेट रेज को अवशोषित कर लेती है। ओजोन गैस, ओजोन गैस वायुमंडल में, ओजोन गैस वायुमंडल में सब समताप मंडल के निचले भाग, समताप मंडल के निचले भाग अर्थात ब्रैकेट में लिख लीजिएगा 15 से 35 किलोमीटर के मध्य, 15 से 35 किलोमीटर के मध्य पाई जाती है, मध्य पाई जाती है। ओके, इसे हो गया। और जरा बात को समझिए, हमने क्या बताया, एक लाइन लिखिए यहाँ पे, यह गैस समताप मंडल में, एक लाइन लिख लीजिए आप लोग, यह गैस समताप मंडल में जीवनदायिनी गैस का कार्य करती है, जीवनदायिनी गैस का कार्य करती है, परंतु, परंतु धरातल पर आने के बाद, धरातल पर आने के पश्चात यह प्रदूषक के रूप में परिवर्तित हो जाती है, प्रदूषक के रूप में परिवर्तित हो जाती है, प्रदूषक के रूप में परिवर्तित हो जाती है। हो गया। वायुयान से निकलने वाले धुएं जिसमें, वायुयानों से निकलने वाले धुएं, धुएं जिसमें, धुएं जिसमें नाइट्रस ऑक्साइड, जिसमें नाइट्रस ऑक्साइड।
एसी और फ्रिज से निकलने वाले निकलने वाली गैस, एसी और फ्रिज से निकलने वाली गैस सीएफसी, निकलने वाली गैस सीएफसी, सीएफसी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, सीएफसी को हम लोग क्या बोलते हैं इंग्लिश में, आप इंग्लिश में भी लिखेंगे क्लोरोफ्लोरोकार्बन। वायुयान से निकलने वाले धुएं जिसमें नाइट्रस ऑक्साइड, एसी और फ्रिज से निकलने वाले धुएं जिसमें, जिसको हम सीएफसी हो गया यहां तक। इस गैस का, इस गैस का क्षरण, इस गैस का क्षरण सर्वाधिक मात्रा में करते हैं। इस गैस का क्षरण सर्वाधिक मात्रा में करते हैं, क्षरण सर्वाधिक मात्रा में करते हैं। एक अध्ययन से पता चला है कि, उसको नोट करिए, एक अध्ययन से पता चला है कि 500 सुपरसोनिक जहाज, 500 सुपरसोनिक फाइटर जेट एक साथ उड़ान भरे तो, एक साथ उड़ान भरे तो, एक साथ उड़ान भरे तो ओजोन परत में, ओजोन परत में 12% का ह्रास करते हैं, 12% का ह्रास करते हैं, 12% का ह्रास करते हैं। ठीक है, एक लाइन और नोट कर लीजिए। ओजोन लेयर में छिद्र के कारण, सॉरी, ओजोन लेयर का सर्वाधिक छिद्र, ओजोन लेयर का सर्वाधिक छिद्र दक्षिणी गोलार्ध में पाया गया है या दक्षिणी ध्रुव पर पाया गया है।
एवं इससे सर्वाधिक मात्रा में प्रभावित महाद्वीप, इससे सर्वाधिक मात्रा में प्रभावित महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया है, जहां पर जहां पर जहां पर रिपोर्ट के अनुसार लगभग रिपोर्ट के अनुसार लगभग पांच लाख से भी अधिक पांच लाख से भी अधिक स्किन कैंसर के मरीज पाए गए हैं, स्किन कैंसर के मरीज पाए गए हैं, स्किन कैंसर के मरीज पाए गए हैं। इसका प्रमुख कारण इसका प्रमुख कारण परावैगनी किरणों का निर्बाध रूप से धरातल पर पहुंचना पाया गया। इसका प्रमुख कारण परावैगनी किरणों का निर्बाध रूप से धरातल पर पहुंचना पाया गया। ये रहा आज की क्लास। हमने मेन मेन जो बातें थी, क्योंकि हमने आठ गैसेस लिख पाई थी, खासतौर से हमें स्टार्टिंग के जो तीन चार गैसेस थी उन्हीं के बारे में हमें आपको अच्छे से जानकारी लेनी थी। बाकी जो है हल्की गैस हैं, जब हम इसका हम लोग अगले टॉपिक में डायग्राम बनाएंगे। तो अभी इसको खत्म होने में थोड़ा सा एक दो तीन दो तीन टॉपिक लगेगा। पेशेंस के साथ जितनी चीज़ें आपको दी जा रही है उतना मेंशन करिए, प्रीवियस क्वेश्चन को देखते रहिए और दीजिए मुझे इजाज़त। आज के लिए थैंक यू.